नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। अमेरिका के बाजार खुल चुके हैं, शुरुआती हो रही है उनके बाजारों की, और उनका इन्फ्लेशन का डेटा, जॉब्स डेटा, होलसेल का डेटा, ये तीनों चीजें ऑलरेडी आ चुकी हैं। इन्फ्लेशन का डेटा तो मैं आप सभी के साथ ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं, दो दिन पहले ही आ गया था, लेकिन यहां पे आप सभी के लिए डिस्कस करने वाला हूं होलसेल्स के डेटा आए हैं और जॉब्स का डेटा आया है। एक एक करके दोनों चीजों को समझने की, जानने की कोशिश करते हैं, उसके बाद अमेरिका के बाजार पे भी आएंगे। अपने बाजार में आज तो काफी अच्छा बाउंस बैक था, क्या कल भी तेजी बनेगी, इन सबको समझने की, जानने की कोशिश करते हैं। तो शुरुआत करना चाहूंगा डायरेक्टली अमेरिकन मार्केट्स के खबर के साथ। तो यहां पे मैं अगर आप सभी के साथ बात करूं अमेरिका के <clears throat> इन्फ्लेशन डेटा या फिर होलसेल डेटा की, तो सबसे पहले जॉबलेस डेटा की बात करते हैं। अगर जॉबलेस की बात करी जाए तो अमेरिका में इनिशियल जॉबलेस क्लेम्स जो आए हैं वो दो लाख नौ हजार के आए हैं, दो लाख सत्रह हजार के सामने, यानी कि ज्यादातर लोगों पे नौकरियां पहुंच रही हैं। अनुमान था कि दो लाख अठारह हजार ऐसे लोग होंगे जिनके पास नौकरी नहीं है, लेकिन उसके सामने दो लाख नौ हजार ही ऐसे लोग निकले जिनके पास नौकरियां नहीं है। तो ये डेटा देखा जाए तो अदर कंट्रीज के लिए तो पॉजिटिव है, बट अमेरिका के लिए नेगेटिव है, क्योंकि जितनी ज्यादा लोगों पे नौकरियां पहुंचेंगी उतना ज्यादा अमेरिका में रोजगार है, और रोजगार होने का मतलब है आदमी पे पैसा है, और पैसा होने का मतलब है कि इतनी जल्दी इन्फ्लेशन नीचे नहीं आ रहा। इसीलिए आपने अमेरिका का इन्फ्लेशन डेटा जो मैंने डिस्कस किया था वहां पे देखा था 3.1% के सामने 3.2% पे इन्फ्लेशन आया था, 10 बेसिस पॉइंट्स बढ़कर। और मैंने ये भी कहा था कि इन्फ्लेशन डेटा खराब आया है, लेकिन उसके बावजूद अमेरिका का बाजार ऊपर जा रहा है। तो ये डिफरेंट है भैया, बाजार जो कर रहा है वही एक्सेप्ट करना पड़ेगा, डेटा लेकिन कुछ और कह रहा था। सेम यहां भी जॉबलेस डेटा तो कुछ खास पॉजिटिव दिख नहीं रहा है। जॉबलेस कंटिन्यूइंग जॉबलेस की बात करी जाए तो 1900 के ऐसे थे जिनके पास नौकरियां नहीं है पहले से ही, लेकिन अनुमान 1900 का था, आए हैं 1811 के। दैट मींस ये तो बहुत बड़ा डिफरेंस हो गया। तो ये भी डेटा अदर अगर नॉर्मल सिचुएशन होती तो बहुत पॉजिटिव था, बट क्योंकि अमेरिका इन्फ्लेशन को नीचे ला रहा है, जिसके लिए उनके लोगों के पास पैसा नहीं होना चाहिए, चीजों की डिमांड घटनी चाहिए, बट वो यहां पे बिल्कुल भी डेटा नहीं बता रहा है। आगे मैं आप सभी के साथ बात करूं तो रिटेल सेल्स का डेटा आया है और ये सेल्स घटते हुए दिख रही है वहां पे। यूएस में retail sales month on month basis पे देखें तो 0.8% का अनुमान था, 0.6% पे आई है। अच्छी बात यह है कि अगर आप मंथ ऑन मंथ देखेंगे तो माइनस 0.8% से बढ़कर 0.6% है, बट एक्सपेक्टेशंस के सामने देखोगे तो ये घटकर आई है, मतलब अनुमान से कम आई है। बट ठीक है, आप बाजार कैसा ले रहा है अभी हम बाजार को देख के भी बात करेंगे। यूएस के कोर पीपीआई की बात करी जाए तो 0.3% पे आया है, अनुमान 0.2% का था, तो ये बढ़कर आया है। यूएस रिटेल सेल्स की बात करूं मैं मंथ ऑन मंथ तो अनुमान था 0.5% का, उसके सामने केवल 0.3% आई है, तो ये भी घट अनुमान से कमजोर ही रही है। तो ओवरऑल डेटा कुछ खास पॉजिटिव आया नहीं है।
कुछ और देखें कि कहीं पे कोई खबर है या नहीं है, कोई बड़ी खबर या न्यूज़ नहीं है, बाकी जितनी भी चीज़ें थी मैंने डिस्कस कर दी हैं आप सभी के साथ। अब बात करता हूं आप सभी के लिए अमेरिकन मार्केट्स की। तो डाउ जोन्स आपका 70 पॉइंट ऊपर दिख रहा है, तो ठीक है, बाजार ने कुछ नेगेटिव रिएक्शन नहीं दिया, यही अच्छी बात है। डेटा तो मेरे को कुछ खास अच्छा लगा नहीं। नेस्डेक इंडेक्स में एक तिहाई परसेंट की तेजी है और 55 पॉइंट ऊपर नेस्डेक इंडेक्स दिख रहा है। S and P 500 flat to positive है, रसल 2000 में भी एक तिहाई परसेंट की तेजी है और विक्स करीब करीब एक परसेंट नीचे दिख रहा है। यहाँ पे खबर आते हुए दिख रही है स्पेस एक्स की तरफ से, जहां पे Starship launches successfully in third flight test, notches new milestone on its way around earth. तो ये आ, अमेरिका के स्पेस एक्स के लिए खबर आते हुए दिख रही है। बाकी देखा जाए तो ओवरऑल अमेरिका का बाजार जस्ट अभी अभी खुला ही है, ऊपर से नीचे ड्रैग हुआ है, लगभग 39,160 का हाई लगाया है, 39,120 पे ट्रेड कर रहा है। तो अभी तक तो इनिशियल संकेत है, ज्यादा कुछ है नहीं करने कहने को लिए। अपने भारतीय बाजार की बात करें कि कल कैसा रहेंगे कैसा नहीं रहेंगे, वो आखिरी की वीडियो में बात करूंगा, क्योंकि अभी डिस्कस करना ठीक नहीं है। अमेरिकन मार्केट्स को थोड़ी देर देख लेते हैं, तब तक 2-3 घंटे हो जाएंगे ट्रेड करते हुए। रात में दस साढ़े दस बजे जब लास्ट वीडियो आपके साथ डिस्कस करूंगा उसमें समझेंगे अपने भारतीय बाजार के बारे में। तो अभी के लिए सिर्फ इतना ही। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.